हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Bihar board study point Prince sir पे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें और वीडियो को लाइक कर दें। आज हम लोग हिंदी लैंग्वेज एंड पेडागोजी में पढ़ने वाले हैं टॉपिक नंबर आपका ये देखिए यहाँ पे 19 है। इसके पहले मैंने बताया था कि आप लोगों को टॉपिक नंबर वहाँ पे 20 पढ़े थे, 21 नंबर टॉपिक है ये, ठीक है ना। तो यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है टाइपिंग में, तो आप लोग सुधार लीजिएगा, देख लीजिएगा कौन सा टॉपिक पीछे हुआ है, उतना नंबर डाल लेंगे। और ये हमारा आज का टॉपिक है काल, समझ रहे हैं, जिसको अंग्रेजी में लोग टेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टेंस बोलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम गंवाए। सबसे पहले हम जानेंगे काल का अर्थ क्या होता है। देखिए, काल का अर्थ होता है समय। काल का अर्थ होता है समय। क्रिया के जिस रूप से कार्य के होने का समय का पता चले उसे काल कहते हैं। मतलब कि कोई भी क्रिया, कोई भी काम किस समय में हुआ है, अगर उस शब्द से पता चलता है तो उसे हम लोग काल कहते हैं। जैसे कि काल के उदाहरण है, सुनील गीता पढ़ता है, सुनील गीता पढ़ता है, तो सुनील गीता पढ़ता है यानी लग रहा है अभी पढ़ रहा है, तो ये वर्तमान काल है। प्रदीप पढ़ रहा है यानी अभी पढ़ रहा है, तो वो वर्तमान काल है। रमेश कल दिल्ली जाएगा, जाएगा मतलब ये गया नहीं है, भविष्य की बात हो रही है, जाएगा तो भविष्य काल है। बच्चे खेल रहे हैं यानी अभी खेल रहे हैं, वर्तमान काल है। मैडम पढ़ा रही थी यानी बीत चुका है ये, पहले पढ़ा रही थी, वो भूतकाल है। तो इस तरह काल तीन प्रकार के होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल, ठीक है। देखिए भूतकाल का पहला है भूतकाल। तो भूतकाल का अर्थ होता है बीता हुआ, यानी जो कार्य बीते हुए समय में हुआ हो उसको भूतकाल कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय का पता चले उसे भूतकाल कहते हैं, अर्थात जिस क्रिया से कार्य के समाप्त होने का पता चले उसे भूतकाल कहते हैं। मतलब इससे पता चले काम समाप्त हो चुका है तो वो भूतकाल होता है। इनकी पहचान वाक्यों के अंत में था, थे, थी आदि से होती है। अगर लास्ट में लगा हो था, थे, थी तो समझ जाइए कि वो भूतकाल होता है। कहीं कहीं या, ये, ई भी रहता है। जैसे रमेश पटना गया था, लास्ट में था है, इसमें भी था है, सब में था है, थे है, देख रहे हैं ना, तो ये सभी क्या है, भूतकाल है। अब आइए जानते हैं भूतकाल के प्रकार, ठीक है। उसके बाद हम लोग वर्तमान काल, उसके भेद और फिर भविष्यत काल और उसके भेद के बारे में समझेंगे। भूतकाल के प्रकार, पहला है सामान्य भूतकाल, दूसरा है आसन्न भूतकाल, तीसरा है पूर्ण भूतकाल, चौथा है अपूर्ण भूतकाल, पांचवा है संदिग्ध भूतकाल, छठा है हेतु हेतु मध्य भूतकाल, सातवां है समयकालीन भूतकाल। चलिए एक एक करके सबके परिभाषा और एग्जाम्पल समझते हैं। सबसे पहला है हमारा सामान्य भूतकाल। सामान्य भूतकाल का अर्थ है कि जिस क्रिया के भूतकाल में क्रिया के सामान्य रूप से बीते हुए समय में पूरा होने का संकेत होता है, मतलब कि कोई कार्य समाप्त हुआ है लेकिन सामान्य रूप से सामान्य समय में, तो उसे हम सामान्य भूतकाल कहते हैं। जैसे मैंने गाना गाया, अभी मैंने बताया लास्ट में या ये भी आ सकता है। मैंने गाना गाया, खिलाड़ी खेलने गए, सीता गई, श्री राम ने रावण को मारा, मनोज घर गया, ये सिंपल वाक्य है, तो ये सामान्य भूतकाल है। दूसरा होता है आसन्न भूतकाल। आसन्न का अर्थ होता है निकट, मतलब एकदम नजदीक।
जिस क्रिया के अभी अभी या निकट के भूतकाल में पूरा होने का पता चले, मतलब कार्य समाप्त हो चुका है लेकिन अब जस्ट अभी अभी समाप्त हुआ है, तो उसे आसन्न भूतकाल कहते हैं। अर्थात क्रिया के जिस रूप से हमें यह पता चले कि क्रिया अभी कुछ समय पहले ही पूर्ण हुई है, उसे आसन्न भूतकाल कहते हैं। जैसे मैं अभी हिसार से आया हूँ, लग रहा है मतलब अभी आके बैठा हुआ हूँ। मैंने सेब खाया है, कब खाया मतलब अभी तुरंत खाया है। अध्यापिका पढ़कर आई है, यानी अभी पढ़कर आके बैठी हुई है। मैं अभी सोकर उठा हूँ, उसने दवा खाई है। तो ये सभी क्या है, आसन्न भूतकाल है, जो मतलब इसे ये पता चले कोई कार्य अभी अभी समाप्त हुआ है। तीसरा है पूर्ण भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कार्य को समाप्त हुए बहुत समय बीत चुका है, मतलब बीत चुका है, बहुत टाइम हो गया उसको खत्म हुए, उसे पूर्ण भूतकाल कहते हैं। जैसे पद्मा ने नृत्य किया, अब नृत्य किया अभी थोड़े न किया, कर चुकी है। वह दिल्ली गया था, यानी वो दिल्ली गया था बहुत पहले, अभी घर पे है। भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ था, अभी थोड़े ना हुआ है, बहुत समय हो गया। तो ऐसे एग्जाम्पल पूर्ण भूतकाल होते हैं। चौथा होता है अपूर्ण भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता है कार्य भूतकाल में पूरा नहीं हुआ था अपितु नियमित रूप से जारी रहा, उसे अपूर्ण भूतकाल कहते हैं। जैसे मोहन मैदान में घूम रहा था, मोहन मैदान में घूम रहा था, पता नहीं खत्म कर चुका है कि नहीं किया, लेकिन घूम रहा था, मैंने देखा था, यानी काम बीत भी चुका है लेकिन पता नहीं पूरा पूरा बीता है कि नहीं। वह हॉकी खेल रहा था, मैंने देखा था कि वह हॉकी खेल रहा था, लेकिन अभी क्या पता नहीं अभी खेल रहा है कि छोड़ दिया है। तो इसे अपूर्ण का बात हो रहा है। सुनील पढ़ रहा था, राहुल लिख रहा था, बच्चे खेल रहे थे, तो ये सभी अपूर्ण भूतकाल है। पांचवा है संदिग्ध भूतकाल। संदिग्ध मतलब होता है संदेह। क्रिया के जिस रूप से अतीत में यानी बीते हुए समय में या किए हुए कार्य पर संदेह प्रकट किया जाए उसे संदिग्ध भूतकाल कहते हैं। जैसे सुनील हिसार गया था, वे क्रिकेट खेले होंगे। अब खेले होंगे मतलब इसमें संदेह है कि पता नहीं खेले होंगे कि नहीं खेले होंगे, ये मतलब यहाँ पे लिखिएगा सुनील हिसार गया होगा, यहाँ पे था नहीं होगा होगा, बस छूट गई होगी, तू गाया होगा, उसने खाया होगा। अब गा गई है तो आपको लग रहा है भूतकाल है, लेकिन नहीं, इसमें भूतकाल में भी आता है, भविष्यत काल है, ये भूतकाल में भी आता है संदिग्ध में, मतलब कि पता नहीं हुआ कि नहीं हुआ। छह नंबर है हेतु हेतु मद भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य हो सकता था लेकिन दूसरे कार्य की वजह से नहीं हुआ, उसे हेतु हेतु मद भूतकाल कहते हैं। जैसे मैं आगरा जाती तो ताजमहल देखती, मतलब मैं आगरा जाती तो ताजमहल देखती, इसने इसने ना तो आगरा गई और ना ही ताजमहल देखी, यानी कि मतलब कि दूसरे कार्य की वजह से वो काम नहीं हुआ। मतलब कि अगर वो आगरा चली ताजमहल वो देखती लेकिन आगरा नहीं गई। सुरेश मेहनत करता तो सफल हो जाता, यानी कार्य पूरा नहीं हुआ। यदि वर्षा होती तो फसल अच्छी होती, यदि मैं आता तो वह चला जाता। और लास्ट है सात नंबर, समयकालीन भूतकाल, जिन वाक्यों के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आदि आते हैं और समय का निश्चित बोध होता है उसे समयकालीन भूतकाल कहते हैं। जैसे वे पिछले तीन घंटे से टीवी देख रहे थे, तो रहे थे लास्ट में और समय भी है तीन घंटा। वे दो दिन से खेल रहे हैं, जैसे कि इंग्लिश पढ़ेंगे ना तो ये आता है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, चार नंबर जो भेद है ना पास्ट टेंस के उसी में ही आता है। तो इस तरह ये भूतकाल हो गया। चलिए अब वर्तमान काल समझते हैं। वर्तमान काल जिसको हम लोग अंग्रेजी में प्रेजेंट टेंस कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि काम अभी हो रहा है उसे वर्तमान काल कहते हैं, मतलब कि काम समाप्त नहीं हुआ है। जिन वाक्यों के अंत में ता, ती, ते, हैं, हैं और हैं आते हैं तो वो वर्तमान काल कहलाते हैं। क्रियाओं के होने की निरंतरता को वर्तमान काल कहते हैं, मतलब क्रिया लगातार हो रही है तो वो वर्तमान काल है। राम अभी अभी आया है, यानी अभी भी आके बैठा हुआ है। वर्षा हो रही है, राजू गाता है, मोहन पढ़ रहा है, पुजारी पूजा कर रहा है। तो ये सभी क्या है, वर्तमान काल है। वर्तमान काल छह प्रकार के हैं। पहला है सामान्य वर्तमान काल, दूसरा है अपूर्ण वर्तमान काल, तीसरा है पूर्ण वर्तमान काल, चौथा संदिग्ध वर्तमान काल, पांचवा तत्कालिक वर्तमान काल और छठा संभाव्य वर्तमान काल। तो सामान्य वर्तमान काल सबसे पहले हम पढ़ेंगे सामान्य वर्तमान काल। यहाँ पे नंबरिंग में गड़बड़ी हो गया है, एक नंबर दो नंबर आप लोग अपने से डाल लीजिएगा। सामान्य वर्तमान काल, जिस क्रिया से क्रिया के सामान्य रूप का वर्तमान में होने का पता चलता है उसे सामान्य वर्तमान काल कहते हैं। जैसे राम घर जाता है, वह गेंद खेलता है, सीता पढ़ती है, मैं गाता हूँ, वह आता है। ये सामान्य कार्य हो रहे हैं वर्तमान काल में, तो यह है सामान्य वर्तमान काल। दूसरा है अपूर्ण वर्तमान काल। अपूर्ण का अर्थ होता है अधूरा, मतलब जो पूरा नहीं हुआ है। क्रिया के जिस रूप से कार्य के लगातार होने का पता चलता है उसे अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं, मतलब कार्य हो ही रहा है, अभी खत्म नहीं हुआ है। श्याम गेंद खेल रहा है, वह घर जा रहा है, अनीता गीत गा रही है, मतलब ये सब काम अभी हो रहा है, खत्म नहीं है। रमेश लिख रहा है, बंदर नाच रहा है, जैसे आप लोग पढ़ते हैं ना इंग्लिश में, तो इंग्लिश में इसको कहते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, और जो सामान्य पहला वाला था उसको कहते हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस। तो बस वही है, थोड़ा सा इसमें अलग हो जाता है। चौथा, तीसरा है पूर्ण वर्तमान काल, जिसको कहते थे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ठीक है ना। क्रिया के जिस रूप से कार्य के अभी पूरे होने का पता चलता है, मतलब अभी कार्य समाप्त हो चुका है, उसे पूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। जैसे मैंने फल खाए हैं, यानी मैंने फल खा लिया है, कंप्लीट हो गया है। उसने गेंद खेली है, यानी गेंद खेलना है काम, गेंद खेलने का काम कंप्लीट हो चुका है। वह आया है, नौकर आया है, यहाँ पे नौकर होगा, पत्र भेजा गया है। पांचवा है संदिग्ध, जो अभी आप लोगों ने पढ़ा था भूतकाल में, संदिग्ध माने संदेह।
क्रिया के जिस रूप से वर्तमान काल क्रिया के होने या करने पर शक हो, संदेह हो, उसे संदिग्ध वर्तमान काल कहते हैं। सविता पत्र लिखती होगी, अब लिखती होगी, अब पता नहीं लिखती है कि नहीं लिखती होगी, कौन जानता है। वह गाता होगा, ये भी पता नहीं है। राम खाता होगा, ये उसमें संदेह है। तो गा गे वाला आता है तो उसमें संदेह हो जाता है। और लास्ट है छठा, तत्कालिक वर्तमान काल। छठा नहीं, ये पांचवा है। क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता हो कि कार्य वर्तमान में हो रहा है, उसे तत्कालिक वर्तमान काल कहते हैं। मैं पढ़ रहा हूँ, वह जा रहा है, कप, कपड़े पहन रहे हैं। और छह नंबर है संभाव्य वर्तमान काल। संभाव्य का अर्थ होता है संभावित या जिसके होने की संभावना हो। इससे वर्तमान काल में काम के पूरे होने की संभावना होती है, संभाव्य वर्तमान काल कहते हैं। जैसे वह आया हो, वह लौटा हो, वह चलता हो, नहीं होता है कि शायद वह आया हो या वह लौट गया हो, एक संभावना है कि हो सकता है। तो ये हमारे हो गए आपके आ, वर्तमान का। लास्ट है भविष्यत काल। तो यहाँ पे लगा दीजिएगा, चाहे नहीं भी लगाइएगा चले तो लगा दीजिएगा। क्रिया के जिस रूप से क्रिया के आने वाले समय में पूरा होने का पता चले, मतलब आने वाले समय में कोई कार्य पूरा होगा तो उसको हम लोग भविष्यत काल कहते हैं, उसे भविष्यत काल कहते हैं। जिन वाक्यों के अंत में गा गे गी आदि आते हुए भविष्यत काल होते हैं। मैं कल विद्यालय जाऊंगा, देख लीजिए सब में गा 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 ये है, सभी क्या है, भविष्यत काल है। भविष्यत काल के तीन ही भेद हैं, सामान्य भविष्यत काल, संभाव्य भविष्यत काल, हेतु हेतु मद भविष्यत काल। सामान्य भविष्यत काल वही है कि क्रिया के जिस रूप से क्रिया के सामान्य रूप का भविष्य में होने का पता चले उसे सामान्य भविष्यत काल कहते हैं। जैसे कि वह खाना खाएगी, बच्चे खेलने जाएंगे, वह घर जाएगा, दीपक अखबार बेचेगा, वह पढ़ेगा, ये सिंपल वाक्य हैं सभी। दूसरा है संभाव्य यानी संभावना। क्रिया के जिस रूप से आगे कार्य होने या करने की संभावना का पता चले उसे संभाव्य भविष्यत काल कहते हैं। शायद कल सुनील आगरा जाए, मतलब एक उम्मीद है कि जा भी सकता है, संभावना है। शायद आज वर्षा हो, संभावना है कि आज वर्षा हो सकती है। शायद चोर पकड़ा जाएगा, परीक्षा में शायद मुझे दो अंक प्राप्त हो, ये सभी संभावना व्यक्त की जा रही है। और लास्ट है हेतु हेतु मद भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से एक कार्य का पूरा होना दूसरी आने वाले समय की क्रिया पर निर्भर हो, उसे हेतु हेतु मद भविष्यत काल कहते हैं। यदि छुट्टियां होंगी तो मैं आगरा जाऊंगा। अब एक कार्य दूसरे पर डिपेंड है, मैं आगरा तभी जाऊंगा कब, जब छुट्टियां होंगी। अगर तुम मेहनत करोगे तो फल अवश्य मिलेगा। फल कब मिलेगा, जब तुम मेहनत करोगे। यानी एक कार्य दूसरे पर डिपेंड है। वह आए तो मैं जाऊं, वह कमाए तो मैं खाऊं, जो कमाए सो खाए। तो इस तरह हमारा ये टॉपिक भी समाप्त होता है। और फिर एक नए टॉपिक के साथ हम लोग अगले क्लास में मिलेंगे, उपसर्ग। इसके बाद हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, उपसर्ग पढ़ने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.